तो विक्टे गिर गई सिर्फ चार वन बोट पे थे वो समय था जब गेन बास थोड़ा सा परिशान कर रहा था बल्ले बाजों को लेकिन फिर आप विश्वास में बढ़ते हुए नदर आये हो पाउ उठा नहीं है अंगत का पाउ था बिलकुल टिका रहा मैदान के उपर कुछ अच्छे शॉट्स में खेल के दिखाए और ये वो समय था जब बल्ले बास हावी होते नदर आये भारतिये गेन बासों के उपर बड़ी पारीकी से खेला ये शॉट्स अर्चा तक अब तक पूरा किया कुछ बड़े शॉट्स भी खेले सही अंजाम तक खराब गेदों को पुछाया लेकिन यहां पे वो भागिदारी तूट गए और फागिदारी तूटी इसका मतलब ये नए बल्ले बास इस पे आए और फिर उनके लिए कारे और कठिन होता चला गया सेट बल्ले बास आउट हुए एक के बाद एक और फिर वहां से मुश्किले बढ़नी शुरू ही यहां यहां जादा मुश्किल था रही है ने ने थोड़ा लेक्स्विन गेन बाजी करते हुए थोड़ा प्रेयोग करते हुए नजर आया अश्विद जेसन होल्डर ने दिखाया कि ताकत है उनके पास यह नोबल्ले का अच्छा संपर्क होता है रॉस्टन चेस ने लुभाया अपने स्टोक्स के साथ लेकिन कुल्दीद यादव ने फिर एक बार वो ठिंकी गुमाई जिसने परिशान किया बल्लेवाजों को कुछ रन जरूर आया आकरी के ओरों में लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी तब तक मैच का काप हो चुका था और यहां 105 रनों से यह मुकाबला जीन गई भारत